नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारा चैनल study education quiz में। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि डेली आपको टारगेट दिया जा रहा है और उस टारगेट को आपको पूरा करके आना है। और ये टारगेट से बहुत लोगों को मतलब कमेंट में भी पूछ रहे थे कि ये टारगेट जो है आप कैसे तैयार करते हैं। तो ये टारगेट केवल हम नहीं तैयार करते हैं, हमारे क्लब के द्वारा तैयार किया जाता है। और क्लब में हम लोग पंद्रह बीस लड़के हैं, उन सब मिलकर इसको तैयार करते हैं। और बहुत ही अच्छा मतलब कंटेंट है। आप Teligram group पर इसका PDF दिया हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं। देखिए, टारगेट का तैयार करने से मतलब ये होता है कि आपका जो एग्ज़ाम का जो टाइम है से उसका फिक्स है और उतना दिन के अंदर आपको मतलब तैयारी कर लेना है, क्योंकि अभी तो तीन साल मतलब टाइम दे दिया तो तैयारी नहीं कर पाए, लेकिन अब चार महीना है तो चार महीना में आपको सारा चीज़, ये सारा सिलेबस भी निपटाना है। तो इसलिए टारगेट मतलब तैयार करना बहुत ज़रूरी है। और टारगेट से होता क्या है ना कि आपको एकदम ध्यान में रहता है कि हम कल ये होमवर्क की तरह लगता है कि आप जैसे कॉलेज आए हैं, आपको एकदम होमवर्क दिया गया है, आप एकदम इसको पूरा कर कर आइएगा। तो इसलिए टारगेट एकदम बहुत ज़रूरी है। यदि आप कहीं क्लास नहीं जाते हैं, जैसे बचपन में आप ट्यूशन कोचिंग जाते थे तो आपको होमवर्क दिया जाता था, तो आपको माइंड जो है वो बार बार वहाँ बैठ जाता था कि अरे यार कल याद करके हमको जाना है। तो इसी तरह से हम लोग यहाँ पे टारगेट दे रहे हैं ताकि आप लोग याद करके आइए। और इससे उन लोगों को ज़्यादातर फायदा होगा जैसे देहात एरिया में रहते हैं और उनके यहाँ क्लब नहीं चलता है, ग्रुपिंग नहीं चलता है। तो हमारे ग्रुप के मदद से हमारे ग्रुप में जो होमवर्क दिए जाएंगे वो इस टे, टेलीग्राम और यूट्यूब दोनों पर बता दिया जाएगा आपको। और इसका कुछ इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो चैप्टर होगा उसका आपको वीडियो भी प्रोवाइड किया जाएगा। और एन सी ई आर टी जो है ना, इसका क्या किया जाएगा कि आपको एन सी ई आर टी जो हम पढ़ने के लिए दे रहे हैं तो उसमें हम क्या करेंगे, जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन रहेंगे, जो लगेंगे कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, उसको हमने मार्क कर दिया है। तो आप उस कोई मेन मेन को भी देख सकते हैं। और नहीं तो हम क्या करेंगे कि नाइन्थ एन सी ई आर टी का जो है ना बुक, उसका सारांश तैयार करेंगे और उसका सारांश हम आपको टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे, आप उसको भी पढ़ सकते हैं, उससे भी आपका मतलब बहुत हद तक मतलब तैयारी हो सकता है। तो चलिए आज का टारगेट हम आपको बता देते हैं। टारगेट में सबसे पहले मैथ है। मैथ में हम लोग कल तीन चैप्टर जो है तीन टॉपिक वो कंप्लीट कर चुके थे, यूनिट डिजिट और डिविजिबिलिटी और एक शायद कुछ था। और यहाँ पे तीसरा है बाइनोमियल थ्योरम। तीसरा हम लोग को बाइनोमियल थ्योरम कंप्लीट करना है और number of zero. Binomial theorem तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है Group d के लिए, बट नंबर ऑफ जीरो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर देख सकते हैं, उसमें नंबर ऑफ जीरो है जो है ना, मतलब मैक्सिमम में पूछा हुआ है। और उसके बाद है unit digit, number of zero of unit digit, ये दोनों तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये दोनों को आपको तैयारी करके आना बहुत ज़रूरी है और अच्छे से तैयारी करके आना बहुत ज़रूरी है। अब आपको एन N T P C का जो अभी हाल ही में एग्जाम हुआ था उसका जो क्वेश्चन आप देख सकते हैं, उसमें नंबर सिस्टम से ना इतना क्वेश्चन दिया गया है कि उतना कोई अनुमान नहीं लगा सकता है कि नंबर सिस्टम से इतना क्वेश्चन दे सकता है, बट बहुत सारा क्वेश्चन दिया था। उसके बाद आ जाते हैं साइंस। साइंस में हमको करना है नाइन्थ का N C E R T chapter two, जो कि बुक है, आप देख सकते हैं ये बुक है नाइन्थ का N C E R T chapter two है। इसमें टू चैप्टर में है, आपको दिया गया है क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, इसको पढ़ना है। यदि आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो फिर हम क्या करेंगे, इसका सारांश जो है हम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे, आप वहां से इसको प्राप्त कर सकते हैं। और अगला है, दूसरा है भारत के प्रमुख अनुसंधान संस्थाएं। जो अनुसंधान संस्थाएं होता है, जैसे नहीं कहा गया है कि गन्ना पर, गन्ना प्रजनन केंद्र कहाँ है, गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है, डेंगू पर, डेंगू का जो मुख्यालय, डेंगू जो होता है उसका ये सब, मतलब ऐसे ही नहीं जो क्वेश्चन पूछता है, उन सब का याद करके आना है। भारत के प्रमुख अनुसंधान संस्थाएं, उनका संस्था कहाँ है, मतलब वो याद करके आना है। और थर्ड में है मात्रक और बीमा, मात्रक और बीमा याद करके आना है हम लोग को। तो मात्रक और बीमा आप के लिए आप एस के झा सर के बुक में है, बहुत अच्छा तरीके से दिया हुआ है, तो इसको से भी आप याद कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप एन सी ई आर टी से याद कर सकते हैं। इसका क्या करेंगे कि हम आपको फोटो जो है ना पीडीएफ के रूप में टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। और आगे है रीजनिंग। रीजनिंग में आपको अक्षर श्रृंखला का तैयारी करके आना है। अक्षर श्रृंखला, इसमें जैसे ए बी सी डी हो गया, इन सब का सीरीज बनाया हुआ रहता है। जैसे ए है तो ए के बाद सी लिख दिया, सी के बाद ई लिख दिया, तो ये क्या कर रहा है, दो दो बढ़ा रहा है, तो इस तरह से सीरीज बनते हैं। तो इन सबको कंप्लीट करके आना है। और नंबर ऑफ सीरीज जो है ना, अक्षर सीरीज, इससे बहुत सारा क्वेश्चन बनता है यार, मैंने देखा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में बहुत सारा भर भर का क्वेश्चन आता है। और स्टेटिक जीके, स्टेटिक जीके को आप अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि स्टेटिक जीके को भी आप उतना ही महत्व दीजिए, क्योंकि जब आप एक नंबर से छटिएगा ना उस समय आपको मालूम चलेगा कि स्टेटिक जीके हमने क्यों नहीं पढ़ा था। क्या पता मैथ वाला पोर्शन जो है वो आसान दे दे और स्टेटिक मैथ वाला पोर्शन भारी दे दे और स्टेटिक जीके वाला आसान दे दे, तो आप नहीं पढ़ के जाइएगा तो फिर आपसे मैथ भी नहीं बनेगा और ये भी नहीं छूट जाएगा जो आसान आया हुआ रहेगा। तो इसलिए हम लोग को कंप्लीट करते ये भी चलना है, उतना डीप में नहीं पढ़ना है बट थोड़ा थोड़ा करते चलना है। तो स्टैटिक जीके में जैसे है भारत में प्रथम पुरुष, भारत में प्रथम पुरुष में आपको याद करके आना है।
और दूसरा है संविधान के स्रोत, संविधान के स्रोत क्या क्या हैं, कैसे उसका निर्माण ये सब हुआ है, उन सब के बारे में याद करके आना है। और उसके प्लस में उसके साथ भाग भी उसका याद करके आना है, संविधान के कितने भाग हैं, कौन भाग में क्या है, ये सब याद करके आना है। और आगे भारतीय संविधान में अनुसूचियाँ, भारतीय संविधान में संविधान से बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है, तो उतना हम लोग को डीप से नहीं पढ़ना है, ऊपर ऊपर पढ़ना है। नहीं होगा तो इसका हम आपको पीडीएफ जो है ना टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे। भारतीय संविधान के अनुसूचियाँ, कौन अनुसूची में क्या है, कै गो अनुसूची है, ये सब याद करके आना है, बस उतना काफ़ी है। और आगे है करंट अफेयर। करंट अफेयर में आपको खेल संगठन के प्रमुख, जो खेल संगठन है उसका प्रमुख याद करके आना है, और बैंकों के प्रमुख अधिकारी के बारे में याद करके आना है, और अंतर्राष्ट्रीय संस्था एवं संगठन, है ना। बैंकों के प्रमुख अधिकारी जैसे सीईओ हो गए, एन, ए, इस बैंक के एचडीएफसी बैंक के सीईओ कौन है, स्टेट बैंक के सीईओ कौन है, इन सब के बारे में याद करके यहाँ पे आना है। तो आज का हम, हम लोग का यही टारगेट है, इसको आप अच्छी तरीके से तैयारी करके आइए। और डेली आपको यहाँ मतलब टारगेट दिए जाएंगे, आप इसको डेली पूरा कर ही चलिए, देखिएगा आपको लाइफ एकदम ऑटोमेटिक सुधर जाएगा। इसलिए आप इन टारगेट को हल्के में ना लें, क्योंकि ये टारगेट जो है बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार किया जाता है, तो इसलिए इसको आप पूरा करके ज़रूर आएँ। एक तरह से आपका होमवर्क दिया जा रहा है, समझिए कि एकदम आप जैसे कोचिंग में जाते हैं ना, बच्चा में जाते थे तो आपको होमवर्क दिया जाता था, उसी तरह से समझिए कि एकदम आपको दिया जा रहा है, सोचिए। तो इसको आप फालतू मत समझें, इसको अच्छी तरह से देखिए और इस टारगेट को पूरा करिए, क्योंकि अब आपको पास उतना क्लास देखने का समय रह नहीं गया है। तो इसलिए आप किताबों से सहारे पूर्ति कीजिए इस सब टॉपिक को, और ज़्यादा ऑनलाइन कोर्स के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि उससे कुछ होने वाला है नहीं। अंत में आपको इसी, यही सब याद करना पड़ेगा, और यही सब ऑनलाइन क्लास में भी आपको बताएगा और फोकट के पैसा ले लेगा। तो इसलिए आप क्या करिए कि इस टारगेट को आप पूरा करते चलिए, आपका लाइफ में एकदम ऑटोमेटिक सुधार हो जाएगा। एक मंथ के अंदर आप हमको बोलिएगा। तो चलिए, वीडियो काफ़ी लंबा हो गया तो यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you, धन्यवाद।